बॉलिवूट में तीन सूपरस्टार हैं जो एक वक्त पहले दोस्ती की मिसाल हुआ करते थे जिनकी दोस्ती एक दूसरे की हेल्प से लेकर हर प्रग्राम में साथ जानम मना जाता था लेकिन कुछ वजा उसे उनकी दोस्ती में तकरार आ गई थी इस सूपरस्टार हैं शारुक खान, सल्वान खान और आमीर खान यह ऐसे चमकते सितार हैं जिन सिर्फ लोग खान से ही बुलाया करते थे इन्हें तीन की तिगडी में शुमार किया जाता था इंडस्ट्री में दूसरे का कॉम्पेटीटर होने के बावजूद भी बॉलिवूट के ये तीन चमकते खान थे एक दूसरे की फिर्म का जमकर प्रमोशन भी करते थे ये लोग जिस महफिल में तीन खान की जोड़ी पहुँच जाये उस महफिल में चार चान लग जाते थे लेकिन ये क्या हुआ बॉलिव उंडस्ट्री में उस समय संसनी मच गई थी जब सल्मान और शारुक खान की लड़ाई हुई थी 17 जुलाई 2008 को इन दोनों की लड़ाई हुई और करीबन पांस साल तक इन दोनों ने एक दूसरे से दूरी बना ली थी लडाई के बाद भी कभी सल्मान और शारुक खान एक दूसरे के बार में कुछ गल्थ नहीं का जिहां आपको बता दें लडाई के बीत शारुक खान से जब भी उनकी और सल्मान की दोस्ती के बार में पूछा गया तो नोंने हमेशा यही कहा कि भली ही हम दोनों एक दूसरे से अलगे हो गए हैं लेकिन हमारा प्यार कभी खत्म नहीं हुआ है और जिहां ऐसा ही हुआ फिर इन दोनों की 20 दोस्ती हुए और यह दोनों ऐक साथ कही जगाओ पर फिर से एक साथ देखे गए यहां तक कि दूसरों के फिल्म भी प्रमोशन करते हुए देखे गए हाला कि आपको बता दें कुछ वक्त पहले बिक बॉस में भी ये दोनों एक साथ नजर आए दे इसके लावा आपको बताते हैं कि इन दोनों के अलावा आमिर खान भी एक बहतरीन दोस्ती की मिसाल कायम कर चुके हैं जी हां लेकिन ऐसे कम लोग ही जानते हैं सलमान और आमिर खान की दोस्ती के बारे में आमिर खान ने जब अप इंटेव्यू में बताया था कि फिल्म अंदाज अपना अपना में सलमान खान के साथ पहली बार उन्होंने काम किया था उनका एक्सपीरिंस बहुत खराब था उस समय आमिर खान सलमान खान को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे क्योंकि वो उनको ख़डू स्वाना करते थे सलमान के साथ फिल्म में काम करने के बाद उन्हों उन्हें धीरे धीरे ऐसास हुआ कि वो एक अच्छे इंसान है और इनकी दोस्ती भी हो गई जिहां आप सही सुन रहे उसके बाद लोगों को इन तीनों को एक साथ देखा जाने लगा इसके लावा आपको बता दें कि वक्त बदला लोगों की सोच भी बदली यहां तक कि दोस्ती में दरार आई और उस वजह से धीरे धीरे उन्हों में भी बदलाव आया और यकीनन यह तिगडी फिर एक साथ जरूर नजर आएगे नेक्स्ट नाइन न्यूस से नाजमीन की रिपोर्ट